महाराष्ट्र में विधानसभा चुनावों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन वहां पर राजनीतिक गर्माहट जो है अभी से सुनाई देने लगी है। uddhav thackeray क्या कुर्बानी देंगे, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। दरअसल आपको बता दें कि महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव की जंग अब काफी तीखी होती नजर आ रही है। शिवसेना UBT के चीफ uddhav thackeray ने विपक्षी गठबंधन पर सबसे तीखा हमला बोला है। राज्य में मुख्यमंत्री पद के दावेदार के सवाल पर uddhav thackeray ने कहा कि बार बार हमसे ये पूछा जाता है कि mahavikas aghadi की तरफ से सीएम का चेहरा कौन होगा। आज मैं इस मंच से ऐलान करता हूं कि mahavikas aghadi की ओर से कोई भी सीएम हो, चाहे वो शरद पवार गुट का हो या कांग्रेस का हो, मेरा समर्थन उसको पूरी तरीके से होगा। uddhav thackeray ने यह भी कहा कि बीजेपी और हमारा गठबंधन 25 से 30 साल रहा है। हर बार ये कहा गया कि जिसकी सीट ज्यादा होगी उसका सीएम होगा, पर अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हमें महाराष्ट्र की बेहतरी के लिए काम करना है। और मैं इन 50 खोखों और गद्दारों को जवाब देना चाहता हूं कि लोग हमें चाहते हैं, आपको नहीं। अब या तो वो रहेंगे या हम रहेंगे। uddhav thackeray इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने ये भी कहा कि मैं घोषणा कर रहा हूं कि चाहे वे वक्फ बोर्ड हो या कोई मंदिर हो या कोई अन्य धार्मिक संपत्ति हो, मैं किसी भी कीमत पर उन संपत्तियों को छूने नहीं दूंगा, ये मेरा वादा रहा है। उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि एक ये सिर्फ और सिर्फ बोर्ड का सवाल नहीं है, ये हमारे मंदिरों की भी पैच। उनकी तरफ से ये कहा गया कि ये सिर्फ बोर्ड का मामला नहीं है, ये हमारे मंदिरों का भी मामला है। जैसे कि शंकराचार्य कहते हैं कि केदारनाथ से 200 किलो सोना चोरी हो गया, इसकी भी जांच होनी चाहिए। दरअसल आपको बता दें कि विरोधियों पर हमला करते हुए मुंबई में mahavikas aghadi की बैठक हुई। इस सभा में बोलते हुए शिवसेना ठाकरे गुट के नेता uddhav thackeray ने सरकार के साथ साथ उसके घटक दलों पर भी जोरदार हमला बोला। uddhav thackeray ने कहा कि आज चुनाव की घोषणा करो, हम तैयार हैं, ये महाराष्ट्र के स्वाभिमान की रक्षा के लिए लड़ाई है। uddhav thackeray ने हमला बोलते हुए ये भी कहा कि हम आर पार की लड़ाई लड़ते रहेंगे। इस बीच उन्होंने आरक्षण के मुद्दे पर भी सवाल उठाए। महाराष्ट्र में इस समय आरक्षण का मुद्दा गरमाया हुआ है, इसे लेकर uddhav thackeray ने सरकार पर जोरदार हमला बोला है। uddhav thackeray ने कहा कि आरक्षण के मुद्दे पर लड़ाई हो रही है, ओबीसी आरक्षण को ना छुएं, आरक्षण सीमा बढ़ाने का अधिकार केंद्र के पास है, हम आरक्षण सीमा बढ़ाने में सरकार का समर्थन करेंगे।